हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे चैनल Vaishali campus में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस वीडियो में कि देखिए, आपको बता दूं कि इस तरह की इमेज व्हाट्सएप, फेसबुक या यूट्यूब या सोशल मीडिया कोई भी साइट पे आपको बहुत तरह की देखने को मिल रही है, सिर्फ CBT 2 वो पार्ट बी के लिए। तो इसमें हम यही बात करेंगे कि ये न्यूज़ सच है या नहीं। तो इसमें देख, मेनली आपको ओवरव्यू बता दूं, इसमें क्या दिया हुआ है कि पार्ट बी में Normalisation नहीं होगा, इसके यही है। तो इसमें हम चलिए आपको देखते हैं कि पूरा डिटेल्स क्या लिखा हुआ है और ये न्यूज़ सही है या गलत है, या कुछ ऑफिशियल वेब बताया जा रहा है कि ऑफिशियल वेबसाइट अपडेट है या कुछ कुछ कोई बता रहा है, कोई कुछ बता रहा है। तो चलिए हम आपको सही जानकारी इस वीडियो में देते हैं कि ये न्यूज़ एक्चुअली है क्या। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चेक कर लें और सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि कम से कम आप इस वीडियो पे 500 प्लस लाइक कीजिए, क्योंकि देखिए आपके लाइक से मुझे कोई यूट्यूब की तरफ से कोई पैसा या कुछ नहीं मिलता, लेकिन जब आप लाइक करते हैं तो मैं आपको अपडेट करने का मन करता है। पर डे कोई भी अपडेट आती है तो हम आपको प्रोवाइड करने की इच्छा करती है, इससे हम आपको अपडेट करते रहता हूँ। तो चलिए, आपको उम्मीद करता हूँ कि आप 500 प्लस लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि न्यूज़ सही है या गलत। तो देखिए, आपको इस वीडियो में इस तरह की इमेज मिल रहा है। मेनली इसमें लिखा क्या हुआ है, देखिए, प्रिय अभ्यर्थी L P C B technician C A number zero one दो हज़ार अठारह C B T two part में Normalisation एक ट्रेड ट्रेड Normalisation एक ट्रेड का P C M physics math physics या अनट्रेड का नहीं किया जा सकता, क्योंकि पाठ्यक्रम अलग-अलग था, मतलब इनका क्रम की सिलेबस अलग-अलग था। Normalisation की विस्तृत जानकारी हाल में ही जारी ग्रुप लेवल वन नोटिफिकेशन के पैरा पंद्रह में दिया गया है। इस नोटिफिकेशन के अनुसार Normalisation होने के लिए दो शर्तें होनी चाहिए। पहला शर्त ये बताया जा रहा है इनके अनुसार, पहला शर्त समान सिलेबस, दूसरा शर्त है कि एक से अधिक चरण में परीक्षा चरणों की हुई हो। तो ठीक है, चूँकि एलपी टेक्नीशियन पार्ट के सिलेबस अलग-अलग था इसलिए Normalisation संभावना नहीं है। देखिए यहाँ पैरा पंद्रह में लिखा हुआ है, short listed listing candidate for the various state shall be based on the normalisation marks obtained by the whenever whenever CBT CBT is conduct in the multiple section for the same syllabus. जो हिंदी में लिखा हुआ है उसी को इंग्लिश में यहाँ बताया गया है। पैरा में जब सीबीटी वन एक से एक सिलेबस के लिए कई शर्तें आवश्यक है, विभिन्न चरणों के लिए उम्मीदवार लघु स्वीकार अंकों पर आधारित होगी। तो देखिए इसमें मान ली क्या बताया गया है, कंडीशन वह सिलेबस समान होनी चाहिए और एक से ज़्यादा चरण में एग्जाम होनी चाहिए। तो यहाँ पे हमें बताइए, मैं सभी वीडियो में आपको बता रहा हूँ कि आपका जो Normalisation होगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि होगा, मैं बता रहा हूँ कि Normalisation होगा, ये सारा सारी झूठ है।
झूठ खबर है जो भी सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है आपको। तो देखिए इसमें आपका मैं कंडीशन आपको दोनों क्लियर कर देता हूँ इसमें क्या है। तो पहला समान सिलेबस होनी चाहिए और दूसरा एक से ज़्यादा चरणों में अधिक होनी चाहिए। तो मैं इसको बता रहा हूँ, देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि पीसीएम को कंपेयर इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स से किया जाएगा। मैं कह रहा हूँ कि 10 शिफ्ट में एग्जाम हुई है इलेक्ट्रिकल का भी, इलेक्ट्रॉनिक्स का भी, पीसीएम के भी, सभी ट्रेड का, किसी के भी 5 शिफ्ट में भी हुए हैं। तो ये सिर्फ मान के चलिए इलेक्ट्रिकल के 10 शिफ्ट में एग्जाम हुए हैं, तो इस 10 में भी तो कंपेयर सिलेबस सेम था। तो सिर्फ इलेक्ट्रिकल वाले को इलेक्ट्रिकल में कंपेयर करके तो Normalisation किया जा सकता है ना, पूरे में नहीं किया जा सकता है। जैसे फिजिक्स में पीसीएम वाले के लिए इलेक्ट्रिकल वाले के लिए कंबाइन करके तो नहीं किया जा सकता है, यहाँ तो संभव ही नहीं है क्योंकि दोनों के सिलेबस अलग अलग है। तो ये भी इनका शर्त पूरा हो गया, इनके अनुसार से सिलेबस समान होनी चाहिए। अब देखिए दूसरा, एक से ज़्यादा चरण में एग्जाम होनी चाहिए। तो देखिए दूसरा शर्त भी है आपका 10 शिफ्ट में एग्जाम हुआ है, किसी के 5 शिफ्ट, कोई ट्रेड का, कोई ट्रेड का 4 शिफ्ट, मतलब अलग अलग है, एक से ज़्यादा में हर शिफ्ट का एग्जाम हुआ है। ये भी इनका मतलब कंडीशन जो ये बता रहे हैं ये भी इनका ट्रू हो गया। तब ये फिर बता रहे हैं कि एक से इनका, मैं तो दोनों इनका कंडीशन ट्रू कर दिया आपके सामने प्रूफ के साथ, कम मतलब ट्रू कर दिया कि सही है। और इसके बाद ये कह रहे हैं कि Normalisation नहीं होगा। सिलेबस भी तो समान थी, इलेक्ट्रिकल के चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स के 10 शिफ्ट में एग्जाम हुई है तो दसों शिफ्ट में तो सिलेबस इनका समान थी। मैं कहाँ कर रहा हूँ कि पीसीएम वाले से इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, सिविल या जो भी का कंपेयर करके नहीं किया जा सकता है, क्योंकि सबका अलग अलग सिलेबस है। लेकिन उनके खुद के ही, जैसे इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है, मैकेनिकल को मैकेनिकल दसों शिफ्ट में तो कंपेयर किया जा सकता है क्योंकि यहाँ तो सिलेबस समान था, तो इस पर Normalisation किया जा सकता है। तो देखिए ये सारी सारी झूठ है, आप इस विश्वास मत कीजिए, कोई ऑफिशियल नहीं है। ये देखिए डायरेक्ट ये आपको गुमराह किया जा रहा है, सीधे शब्दों में बताऊं। और ये कोई द्वारा लिखे गया है व्हाट्सएप या किसी पे वायरल हो गई है, इसीलिए आजकल बहुत ये वायरल चल रही है। तो इसमें सोचा कि इसका आपको कंफर्म बता दूं कि आप लोग कोई मतलब कोई भी टेंशन में मत आए, कि डायरेक्ट मैं बता रहा हूं कि ये Normalisation होगा, ये सारा न्यूज़ झूठ है। तो ये कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं है, ये खुद से लिखा हुआ एक स्टेटमेंट है जो आजकल सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है। तो होप आपको क्लियर हो गया होगा। तो दोस्तों अगर कोई भी डाउट है या आपको कोई भी अपडेट है तो कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। नेक्स्ट अपडेट में आपसे मिलता हूँ। Thank you so much.